सभी भैया बहनों को सुप्रभात। आज हम महादेवी वर्मा द्वारा लिखित पाठ एक भक्तिन का दूसरा भाग पढ़ते हैं। हम भक्तिन पाठ का जो शेष भाग रह गया है, हम उसका आज पठन पाठन करेंगे। सभी भैया बहन इसको ध्यान से सुनेंगे और पुस्तक में जो अंश दिए गए हैं पैराग्राफ के, वो भी ध्यान से देखेंगे। तो हमने भक्तिन पाठ में आज जो है भक्तिन की जो महादेवी वर्मा ने स्वभाव की विशेषताओं को रेखांकित किया है, हम उनके ऊपर उस विषय पर चर्चा करते हैं। तो भक्तिन जो है महादेवी वर्मा के यहाँ सेवा करते हुए वह जब कपड़े धो के डालती थी तो कपड़ों को सूखने के बाद वह ऐसे समेट लेती थी जैसे सलवटें पड़ जाती थी उनमें। तो उसे कपड़े व्यवस्थित रखने का तरीका इस प्रकार से आता था और वो इसी बात पर जो है समझाने के बाद भी वैसा ही करती थी। महादेवी वर्मा ने उसकी बोलचाल में जैसे वो ओए शब्द कह के दूसरे को पुकारती थी, उसने परिवर्तन करना चाहा। वह कहती थी कि जवाब में जी बोला करो, लेकिन वो ओए ही बोलती थी, अर्थात उसमें कोई परिवर्तन नहीं आया। भक्तिन जो थी मन से साफ थी और हृदय में उसके छल कपट नहीं था, लेकिन महादेवी वर्मा कहती हैं कि वह सत्यवादी हरिश्चंद्र नहीं बन सकी। वह नर व कुंजरों में भी विश्वास नहीं रखती थी। इससे स्पष्ट है कि वह कभी-कभी परिस्थितियों के आधार पर झूठ भी बोलती थी और सत्य का पालन करती थी, लेकिन उसकी अंतरात्मा अंदर से छाप मतलब स्वच्छ सभी की थी। वह अपनी ईमानदारी के संबंध में महादेवी वर्मा ने बताया है कि उसकी ईमानदारी कैसी थी। जब वह महादेवी वर्मा के घर में रखे हुए इधर उधर पड़े पैसे देखती थी तो उन्हें उठा करके वह एक भंडार कक्ष के मटकी में डाल देती थी और उसने कभी मन में ऐसा नहीं सोचा कि मैं इन पैसों को छुपा के रख लूँ। तो इससे उसकी एक विशेषता ये स्पष्ट हो जाती है कि वह जो है एक साफ छवि वाली और ईमानदार थी। महादेवी वर्मा जब उससे बात करती थी या उस किसी काम के लिए वो जिद करती थी तो अपनी बात को बढ़ चढ़ कर रखती थी और वह शास्त्रों का तर्क देती थी और शास्त्रों का तर्क दे करके अपनी बात को सबसे ऊपर रखती थी। तो इस प्रकार से वह भक्तिन जो है एक नौकर होते हुए यानी सेवक का काम करते हुए भी घर में एक मालकिन जैसा अधिकार दिखाती थी और अपनी बात पर अटल रहती थी। तो हम देखते हैं इसमें एक पैराग्राफ है शास्त्रों के संबंध में। शास्त्र का सवाल भी भक्तिन अपनी सुविधा के अनुसार सुलझा लेती थी है। मुझे औरतों के सिर घुटाना अच्छा नहीं लगता, इसीलिए मैंने भक्तिन को रोका। उसने आकुंठित भाव से उत्तर दिया। <clears throat> उत्सुकता बस मैं पूछ ही बैठी, क्या लिखा है? तो उसने शास्त्रों का तर्क दिया और तो उत्तर मिला, तीर्थ गए मुड़ाए सिद्ध। ऐसे कौन से शास्त्र का ये रहस्यमय सूत्र है, ये जान लेना मेरे लिए संभव नहीं था। अतः मैं हार कर चुप रही और भक्तिन का चूड़ा कर्म प्रत्येक गुरुवार को एक दरिद्र नापित की गंगा जल से धुले उस्तरे द्वारा विधि अनुसार निष्पन्न होता रहा। अर्थात भक्तिन शास्त्रों का तर्क देकर अपनी बात ऊपर रखती थी और वह नित्य जो कर्म करती थी उस कर्म के संबंध में है, वह अपना सिर घुटा लेती थी, क्योंकि जो विधवा महिलाएँ उस समय की परंपरा थी कि जो है अपना सिर के बाल उतार कर रखती थी, गंजा रखती थी। तो इसमें वर्णन आया है कि वह गुरुवार के दिन एक नाई के द्वारा गंगा जल द्वारा धुले उस्तरे द्वारा वह अपने बाल उतरवा देती थी उस तरह से। वह इस प्रकार से चूड़ा कर्म करती थी। इस तरह के बाल उतरवाने को चूड़ा कर्म कहते हैं। फिर उसने एक कहावत कही है यहाँ पर, तीरथ गए मुड़ाए सिद्ध। तो इसका अर्थ तो वह स्वयं भी नहीं जानती थी, लेकिन वह कहावतें इस प्रकार की दंत कथाएँ, किंवदंतियाँ, मुहावरे बोलती थी। तो तीर्थ गए मुड़ाए सिद्ध का मतलब क्या होता है कि तीर्थ स्थान पर जब लोग जाते हैं तो श्रद्धा भाव से जाते हैं, और श्रद्धा भाव से जाते हैं तो उस समय तीर्थ पर जाने का मतलब है मुड़ाए सिद्ध, सिर घुटवा लेना, तो वो सिद्ध पुरुष हो जाते हैं। इसका शाब्दिक अर्थ तो ये है, लेकिन भाव क्या है कि तीर्थ स्थान पर हम अपने आराध्य की आराधना करते हुए, उस पर आस्था रखते हुए, विश्वास रखते हुए हम जाते हैं। तो वहाँ जाकर के चूड़ा कर्म यानी कि सिर घुटवाने का ये संस्कार करते हैं। और इसका मतलब सीधे सीधे ये है कि जो मनुष्य है वो बुराइयों का है, उसमें विषय भावनाएँ हैं, विकार हैं, काम क्रोध मद लोभ, ये सब जो हैं विकार होते हैं। तो जब तीर्थ स्थान पर भगवान की आस्था के प्रति जब संलग्न रहता है मनुष्य तो ये विकार सभी समाप्त हो जाते हैं और वो सिद्ध पुरुष बन जाता है। अर्थात विकारों को त्याग कर तीर्थ स्थान पर जा कर के उस परमात्मा की आस्था रख करके सारे अंदर के विकार समाप्त कर दे, काम, क्रोध, मद, लोभ, इन सबको समाप्त कर दे, इसका मतलब ये होता है। लेकिन लोगों का कहना यह है कि तीर्थ जाएँगे, वहाँ सिर घुटवा लेंगे और सिद्ध पुरुष बन जाएँगे। लेकिन ये एक प्रैक्टिकल है, प्रयोग है, लेकिन अंतर्मन से, भावनाओं से जो भाव उसका यही है कि जहाँ हम भगवान की भक्ति के लिए इसी उद्देश्य से जा रहे हैं और उद्देश्य का मतलब ये है कि हम मन के अंदर के छल, कपट, मोह, माया, काम, क्रोध, मद, लोभ, ये सारे विकारों को त्याग दें, तभी हम सिद्ध पुरुष बन सकते हैं। इसका मतलब ये है। अगला पैराग्राफ है, पर वह मूर्ख है अथवा विद्या बुद्धि का महत्व नहीं जानती, ये कहना झूठ कहना है। अपने विद्या धन के अभाव को वह मेरी पढ़ाई लिखाई का अभिमान करके भर लेती है। एक बार जब मैंने सभी काम करने वालों से अंगूठे के निशान के स्थान पर हस्ताक्षर लेने का नियम बनाया तो भक्तिन बड़े कष्ट में पड़ गई। क्योंकि एक तो उसने पढ़ने की मुसीबत नहीं उठाई जा सकती थी और दूसरे सब गाड़ीवान दाइयों के साथ बैठकर पढ़ना लिखना उसकी वयोवृद्धता का अपमान था। अतः उसने कहना आरंभ किया कि हम क्या पढ़ाएँगे इतनी उम्र में आके। अर्थात कहने का मतलब महादेवी वर्मा उसकी ये विशेषता बता रही है कि वह विद्या के क्षेत्र में, पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में उसे मूर्ख कहा जाए या बुद्धिमान कहा जाए, ये उचित नहीं है, क्योंकि उसकी आयु वयोवृद्ध होने के कारण वह आयु अधिक थी, तो वो सभी काम करने वालों के साथ पढ़ने को अपना अपमान समझती थी और इसलिए वह ये नहीं करना चाहती थी, बल्कि सब पर शासन करते हुए सबकी मॉनिटरी करने लगी। और सबकी मॉनिटरी करने का मतलब वह जो है घूम घूम कर सबको जो है जांचती थी कि कौन क्या लिख रहा है। तो इस प्रकार से जो भक्तिन थी वह पढ़ने लिखने में एक इंस्पेक्टर की तरह क्लास में घूम घूम कर सबकी अक्षरों की बनावट देखती थी और वह अपने पढ़ने का कोई इस पे उसके उस पर असर नहीं पड़ा। तो उसका तर्क था कि इस उम्र में आके हम क्या पढ़ेंगे, अब क्या पढ़ेंगे। तो इस प्रकार से भक्तिन का जो है ये पढ़ाई लिखाई के संबंध में विचार इस प्रकार का था।
हम आगे देखते हैं कि भक्तिन जो है विभिन्न अतिशयोक्ति जो है देती थी। तो अतिशयोक्ति वह अमर बेल की तरह अपने मालकिन के जैसा काम कोई नहीं जानता नहीं, इसी से तो बुलावे पर भी कोई हाथ बटाने का साहस नहीं करता। अर्थात वह अपनी महादेवी वर्मा जो मालकिन थी उसके हर काम का ध्यान रखती थी और हर काम का ध्यान रखते हुए वह उसमें हाथ बटाना चाहती थी, चाहे वह उसके बस का हो या ना हो। तो इस प्रकार से वह उसके सहयोग करने की कोशिश करती थी। हम अगला पैराग्राफ पढ़ते हैं। पर वह खुद कोई सहायता नहीं दे सकती, ये मानना अपनी हीनता स्वीकार करना है और इसी से वह दरवाजे पर बैठकर बार बार कोई काम बताने का आग्रह करती है। कभी मेरी उत्तर पुस्तकों को बांधकर, कभी मेरे अधूरे चित्रों को कोने में रखकर, कभी रंग की प्याली धोकर तथा कभी चटाई को आंचल से झाड़कर वह जैसी सहायता पहुंचाती है, उससे भक्तिन को अन्य व्यक्तियों से अधिक बुद्धिमत्ता प्रमाणित हो जाती है। उसे पता है कि जब दूसरा मेरा हाथ बटाने की कल्पना तक नहीं कर सकते, तब वह अपनी सहायता की इच्छा को क्रियान्वित रूप देती है। इसी के चलते किसी पुस्तक को प्रकाशित होने पर उसके मुख पर खुशी की चमक जैसे उद्भासित हो उठती थी, जैसे स्विच दबाने से बल्ब में छिपा आलोक। वह अकेले में उसे बार बार छूकर, आँखों के निकट ले जाकर और घुमा फिराकर अपनी सहायता का अंश खोजती। अर्थात कहना है कि महादेवी वर्मा इसमें ये कहना चाहती हैं कि वह काम में हाथ बटाती थी, जैसे चित्रों को कोने में रख देना, उसकी पुस्तकों को, उत्तर पुस्तिकों को बाँध के रख देना, भले उसे ये पता नहीं था कि ये पुस्तक कौन सी है कौन सी नहीं है। और जो महादेवी वर्मा की लिखी हुई पुस्तकें जब प्रकाशित होती थीं तो वह बहुत प्रसन्न होती थी, बहुत खुश होती थी, जैसे अपने इस अवतरण में हमने पढ़ा है। और उन्हें आँखों से छू छू कर और माथे से लगाती थी, उसे बहुत आत्मसंतुष्टि मिलती थी इस काम से। तो इस प्रकार से देखा गया कि वह अपनी एक स्वामी भक्ति इस प्रकार से प्रदर्शित करती थी। हम अगला अवतरण पढ़ते हैं इसमें। किंतु मुझे रात की शांति में अकेली न छोड़ने के विचार से कोने में ही दरी के आसन पर बिठा बैठकर बिजली की चकाचौंध सी आँखें मिचकाती हुई भक्तिन शांत भाव से जागरण करती। वह ऊँघती भी नहीं, चूँकि मेरे सिर उठाते ही उसकी घुंघली दृष्टि मेरी आँखों का अनुसरण करने लगती।
अगर मैं सिरहाने रखी रैक की तरफ़ रख देती हूँ तो वह उठकर अवश्य पुस्तकों का रंग पूछती। अगर मैं कलम रख देती हूँ तो वह स्याही को उठा लाती और मैं कागज़ एक तरफ़ सरका देती हूँ तो दूसरी फ़ाइल को टटोलती है। इस प्रकार से भक्तिन यानी कि रात को काम करते समय देर तक वह जागरण करती थी, पास में दड़ी बिछा करके वो बैठी रहती थी और उसकी आँखों में नींद नहीं आती थी। वह मेरी कभी कलम, कभी स्याही और कभी कागज़ लिखने का ये उठाकर देती रहती थी। इस प्रकार से भक्ति अपना पूरा स्वामी भक्ति का जो है निभाती थी। अगला अवतरण हम देखते हैं, बहुत रात गए सोने पर भी वह सुबह जल्दी उठती और भक्तिन को मुझसे भी पहले उठना पड़ता। यानी लेखिका रात देर से सोती थी और सुबह को जल्दी उठती थी और भक्तिन को उससे पहले उठना होता था, क्योंकि जो लेखिका के यहाँ पर कुछ पशु पक्षी थे, जानवर थे, जिनमें सोना उछल कूद के लिए बाहर जाने के लिए व्याकुल रहती थी। कुत्ता बसंत नित्य कर्म के लिए दरवाज़ा खुलवाना चाहता था तथा गोधूली चिड़ियों, जो गोधूली नाम की जो बिल्ली थी, वह चिड़ियाओं की चहचहाट सुनकर बाहर शिकार का निमंत्रण सुन लेती। तो इस प्रकार से इन सब कार्यों में जो है भक्तिन पूरा उनका सहयोग देती थी। दूसरा प्रसंग आता है, जब एक युद्ध का समय आया, जैसे युद्ध के समय सन उन्नीस सौ पैंसठ की बात हो सकती है, सन उन्नीस सौ बासठ की बात हो सकती है, तो उस समय हवाई जहाज़ आसमान में गहरा रहे थे, आवाज़ें आ रही थीं। तो महानगरों में भय था कि कहीं कोई बम ना गिरा दिया जाए और इस कारण <clears throat> लोग महानगरों से जो है गाँव में पलायन कर रहे थे। अर्थात घनी आबादी से जो कम आबादी वाले क्षेत्र थे उनमें जाना चाहते थे। तो इलाहाबाद में रहते थे उस समय ये। तो उस समय इसकी एक विशेषता ये आई निकल के, तो जो इसके बेटी दामाद थे वह इसे बुलाने के लिए आए थे भक्तिन को और बोले कि इस समय युद्ध का माहौल है, सब लोग गाँव में भाग रहे हैं और आप भी लोग चलो। तब इसने इस भय से, इस त्रासदी से बचने के लिए महादेवी वर्मा से बहुत निवेदन किया कि वह गाँव चले और गाँव चल कर के मैं उसकी सब रहने की व्यवस्था कर दूँगी। लेकिन महादेवी वर्मा उसे टाल देती थी। तो भक्तिन कहती थी, मैं गाँव जा कर के तुम्हारा तख्ता बनाकर दीवार में जो है गुलमेखें ठोक कर और उस पर जो है अलमारी बना दूँगी, उस पर किताबें तुम्हारी सब सजा दूँगी। और कहती थी कि पुआल का जो है गोदरा बिछा करके तुम्हारा बिस्तर लगाऊँगी बढ़िया करके और कंबल बिछा करके तुम्हें वहाँ रहने के सोने का प्रबंध कर दूँगी। स्याही के लिए तुम्हारी हंडिया संजो के रख दूँगी। कागज़ पत्रों के लिए मैं छीके पर उन्हें इकट्ठा करके एकत्र कर दूँगी और तुम्हें कोई समस्या नहीं आएगी। जिस प्रकार से यहाँ नगर में रह रहे हैं वैसे ही हम वहाँ रहेंगे। तो महादेवी वर्मा तर्क दे के टालने के लिए कहती है कि इतने पैसे कहाँ हैं, वहाँ पैसों भी खर्च होंगे। तब भक्तिन कहती है कि मैंने वहाँ पर गाँव में गाड़ करके पाँच बीसी और पाँच रुपया रखे हुए हैं, यानी कि पाँच बीसी का मतलब सौ रुपये और पाँच रुपये पाँच रुपये हो गए, तो एक सौ पाँच रुपये हो गए। एक सौ पाँच रुपये वहाँ रखे हुए हैं और मैं सब तुम्हारा प्रबंध कर दूँगी। और वो कहती है कि जो लड़ाई है ये कोई हमेशा रहने वाली नहीं है, ख़त्म हो जाएगी, फिर हम यहाँ आ जाएँगे। तो इस प्रकार से भक्तिन बहुत अधिक प्रयास करती है उसे अपने साथ ले जाने का, लेकिन महादेवी अंत में एक शब्द कह के कह देती हैं कि जो रुपए तुम्हारे पास गाँव में हैं वो कम हैं, बहुत थोड़े हैं, इसलिए वहाँ ज़्यादा समय हम नहीं रह पाएँगे। तो इस प्रकार से भक्तिन अपनी मालकिन महादेवी के लिए पूर्ण समर्पण भाव से हर बात में उसका सहयोग करने का प्रयास करती है। आगे पढ़ती हैं महादेवी वर्मा इसे ऐसा कहती हैं, आगे हम पढ़ते हैं इसमें, भक्तिन तथा मेरे बीच सेवक और स्वामी का संबंध है ऐसा कहना कठिन है, क्योंकि ऐसा कोई स्वामी नहीं हो सकता जो मन होने पर भी सेवक की उसकी सेवा से हटा ना सके, और ऐसा कोई सेवक भी आज नहीं सुन गया जो स्वामी के चले जाने का आदेश पाकर भी अवज्ञा से हंस दे। अर्थात महादेवी वर्मा ये कहना चाहती हैं कि वह ऐसी सेवक थी, पूर्ण समर्पण भाव से ईमानदारी से सेवा करने वाली, कि अगर मालिक स्वामी उसे हटाना चाहे तब भी वह हटा नहीं सकता था। और वह सेवक दूसरा इसमें इस प्रकार की थी कि कि स्वामी के आदेश की अवज्ञा हंसकर कर दे, यानी कि आज्ञा को टाल दे, लेकिन वह टालने का मतलब है एक उचित कार्य करने का कार्य करे, यानी जो आवश्यक है वह, अर्थात वह अपने आप का प्रभाव स्वामी पर इस प्रकार से रखे कि वह एक नौकर नहीं है, एक सेवक नहीं है, वह उसकी एक शुभचिंतक है, और शुभचिंतक होने के नाते वह उसकी कुछ आदेशों को नहीं का पालन करती और उसको हँसी में टाल करके और इस प्रकार से वह उसके हित की बात सोचती। तो इन सब स्थितियों में भक्तिन का जो स्वभाव रहा है, उसकी विशेषताएँ रही हैं, वो इस प्रकार की रही हैं।
अब हम भक्तिन का जो है अंतिम देखते हैं पैराग्राफ। अंतिम पैराग्राफ में भक्तिन के बारे में वर्णन आता है जेल जाने वाला। तो जेल जाने पर भक्तिन बहुत डरती थी और डरती थी तो वह कहती थी कि जेल एक मौत के समान है। तो जेल जाने की चर्चा जब हुई कि जब आज़ादी का जो आंदोलन चल रहा था तो उस समय जो विद्यार्थी वर्ग था या लेखक या कवि वर्ग होते थे, उनको जो है अंग्रेज़ सरकार जेल में डाल देती थी पकड़कर। तो उसमें विद्यार्थियों की बहुत पकड़ा धकड़ी हुई। तो जब इसको सुनती थी तो वह बहुत डर जाती थी। वह कारागार से जेल से बहुत डरती थी। उसकी ऊँची ऊँची दीवारें देखते ही उसे आँखें बंद करके जैसे बेहोश हो जाना चाहती थी। ऐसी परिस्थितियाँ थीं। तो महादेवी वर्मा ने एक प्रसंग उसके जेल जाने का भी ऐसा वर्णित किया है इस संस्मरणात्मक रेखा चित्र में। अंत में महादेवी वर्मा अपने इस दोनों प्रकार की भक्तिन के स्वभाव की विषम परिस्थितियों के द्वंद्वात्मक स्थितियों की कल्पना करके इस रेखा चित्र में उस दुर्लभ स्वभाव का उसके वर्णन कर दिया है। अंत में कहती हैं कि उसके ना होने पर ये सब कैसा लगेगा। अर्थात जो भक्तिन थी, बुज़ुर्ग थी, बड़ी आयु की थी, वो कभी-कभी विचार ये करती थी कि जब ये नहीं होगी, इस दुनिया से विदा हो जाएगी, तब मुझे कैसा लगेगा और इसकी जो विचार हैं, इसके स्वभाव हैं और इसके जो बोलने की आदत है, इसके क्रियाकलाप हैं, इन सब पर का का मुझे कैसे ध्यान रहेगा और मैं ध्यान करते हुए कैसे आगे उसके बारे में सोचती रहूँगी। तो वो इस प्रकार से उसके अंतिम क्षणों में उस देहातीन वृद्धा के बारे में विचार करती है और विचार करते हुए वह अपने संस्मरण को यहाँ समाप्त कर देती है, क्योंकि भक्तिन की कहानी आगे की उसने ये स्पष्ट नहीं की है। इस प्रकार से अधूरी कहानी को प्राप्त करके वह समाप्त कर देती है। तो यहाँ पर भक्तिन पार्ट अब समाप्त हो गया है। हमने पहले भी इसका अंश पढ़ा था और मैंने इसमें कुछ प्रश्नोत्तर दिए हैं। कुछ प्रश्नोत्तर आप भैया बहनों के सहयोग से लिखे गए हैं, जो बीस प्रश्न बताए हैं। तो इस प्रकार से ये प्रश्नोत्तर पूर्ण करने हैं और मैंने अभ्यास प्रश्नों की जो पीडीएफ बना दी है और दूसरे कुछ अन्य प्रश्न भी मैंने गद्यांश आधारित प्रश्न आपको जो है पीडीएफ में भेजे हैं। इन सब का जो है आप जो है अपनी नोटबुक पर लेखन कार्य करेंगे व्यवस्थित रूप से और ये कार्य तिथिवार यानी समय अनुसार यानी डेट बाई डेट पूरा करते रहेंगे। इसके लिए टालेंगे नहीं, दूसरे दिन के लिए नहीं छोड़ेंगे। तो सभी भैया बहनों से मेरा निवेदन है, इस वीडियो को भी ध्यान से पढ़ेंगे और ये जो लिखित वर्क दिया गया है, आपको लिखित कार्य दिया गया है, इस सब कार्य को भी आप करते रहेंगे।